हेलो एवरीवन, प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्लास इलेवेंथ की Geography स्टार्ट कर रहे हैं और book 1 का Chapter -1 हम करने वाले हैं, यानी कि फर्स्ट चैप्टर है bhugol ek vishay ke roop men। ठीक है, आपका जो 2024-25 का न्यू सेशन है इसके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और इस वीडियो लेक्चर की पीडीएफ आपको फ्री में हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, जिसके बारे में आपको, आपको मैं आगे बताने वाला हूँ। ठीक है, देखिए एक बार आप syllabus देख लीजिए। मैं आपको यहाँ पे केवल फर्स्ट टर्म का syllabus दिखा रहा हूँ, ठीक है, और भी चैप्टर है, मैंने आपको पहले से syllabus की वीडियो बनाकर समझाया था, लेकिन अभी मैं आपको केवल वही चैप्टर दिखाऊंगा जो कि टर्म 1 में आने वाले हैं, यानी फर्स्ट टर्म में आने वाले हैं। और टोटल 7 चैप्टर हैं, इसमें से पहला चैप्टर जो है आज हम डिस्कस करेंगे bhugol ek vishay ke roop men, यानी कि Geography जो है इसको हम एज ए discipline पढ़ने वाले हैं। ठीक है, और मेरा नाम सत्येंद्र प्रताप है। अगर आपको कुछ पूछना हो, कुछ डाउट हो तो आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे जाकर, Eklavya Study Point, ये मेरा यूज़र नेम है। ठीक है, जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा मैं आपको रिप्लाई करने का पूरा प्रयास करूंगा। और टेलीग्राम ग्रुप है हमारा क्लास 11 ई एस पी के नाम से। आपको क्या करना है, टेलीग्राम पे जाना है, क्लास 11 ई एस पी सर्च करना है, आपको हमारा ग्रुप दिखेगा, आप उसमें जाके ज्वाइन हो जाओ। ठीक है, जैसे ही आप ज्वाइन हो जाओगे तो आपको फाइल्स वाले सेक्शन में जाकर आप पीडीएफ मिलेगी, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले हम देखते हैं भूगोल जो है एक स्वतंत्र विषय के रूप में। देखिए, आप क्लास टेंथ को पास करके क्लास इलेवेंथ में आए हो, ठीक है, यानी कि आप क्लास टेंथ में थे इससे पहले, तो क्लास टेंथ में आपने एसएसटी नाम का एक सब्जेक्ट पढ़ा होगा, जिसको हम सामाजिक विज्ञान, सामाजिक अध्ययन कहते हैं। ठीक है, और एसएसटी के अंतर्गत उसके अंदर ही आप हिस्ट्री भी पढ़ते हैं, आप Geography भी पढ़ते हैं, पॉलिटिकल साइंस यानी कि आपकी जो सिविक्स है, पॉलिटी है, वो भी आप पढ़ते हैं, और इकोनॉमिक्स, ये चार सब्जेक्ट आप मिलाकर पढ़ते थे एसएसटी के अंदर। ठीक है, आपका एक ही एग्जाम होता था एसएसटी का, उसमें इन चारों विषय में से आपके पेपर में क्वेश्चन आ जाते थे। ठीक है, यानी कि आपने क्लास टेंथ तक इन सब्जेक्ट को जो पढ़ा है आपने, वो एक साथ पढ़ा है एसएसटी के अंतर्गत। लेकिन अब आप क्लास टेंथ को पास करके क्लास इलेवेंथ में आ चुके हो। अब आपको यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको Geography पढ़नी है, पढ़ी तो आपने क्लास टेंथ में भी है, लेकिन अब आपको ये एक स्वतंत्र विषय के रूप में पढ़नी है। कहने का मतलब क्या है, अब आपके सामने Geography जो है एक इंडिपेंडेंट सब्जेक्ट हो चुका है। आपको एक इंडिपेंडेंट सब्जेक्ट के रूप में तौर पे Geography को पढ़ना है। ठीक है, यानी कि Geography का महत्व जो है ना अब आपके लिए काफी ज्यादा बढ़ चुका है पहले से ज्यादा। अब समझते हैं, अब देखिए NCERT किताब में बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो आप पढ़ोगे आपको समझ में नहीं आएगी, क्योंकि NCERT की जो लैंग्वेज है वो काफ़ी टफ है।
आपको समस्या आएगी, ठीक है, समझने में। इसीलिए मैं आपको वो सारी चीज़ें आसान भाषा में समझाऊंगा, आपको बस ध्यान से देखना है और आपको समझ में आने लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहला एक क्वेश्चन आपके NCERT में है, जहां से चैप्टर की शुरुआत होती है, वो ये है कि हमें भूगोल क्यों पढ़ना चाहिए, यानी कि Geography जो है हम क्यों पढ़ते हैं, ठीक है। Why should we study geography, हमको Geography पढ़नी ही क्यों है, तो इसके पीछे क्या कारण है आपको वो बताने हैं। देखिए Geography में क्या पढ़ते हैं हम पहले ये समझिए। देखिए हमारा जीवन, हमारे जो सराउंडिंग होता है, यानी हमारा परिस्थान होता है, परिस्थान का मतलब है हमारे चारों ओर जो भी हम देखते हैं, ठीक है, हमारा जो सराउंडिंग है उससे अनेकों रूपों से प्रभावित होता है। कहने का मतलब है हमारा जो लाइफस्टाइल है, हमारा जो जीवन है, वो कहीं ना कहीं हमारे चारों ओर जो भी संसाधन है उन सबसे प्रभावित होता है। और हम अपने जीवन के निर्वाह के लिए, अपने जीवन को जीने के लिए अपने आसपास के जो संसाधन होते हैं उस पर निर्भर होते हैं, बिल्कुल, ठीक है। हमारे आसपास जो संसाधन होते हैं हम उस पर निर्भर होते हैं और उसी के जरिए हम अपने जीवन को बिताते हैं। अगर मैं थोड़ा सा पीछे चला जाऊं, आदिम समाज की बात करूं, जब आदिम अवस्था में था मानव, तो उस समय में अपना जो भरण पोषण था उसके लिए वो क्या करता था, प्राकृतिक निर्वाह जो संसाधन होते थे जैसे पशु और खाद्य पौधे, इस पे आश्रित रहता था। यानी कि देखिए आपने आदिम मानव के बारे में पढ़ा ही होगा, जब इंसान अपनी आदिम अवस्था में था, यानी जब वो आदि मानव की तरह जिंदगी जीता था, तब उसको क्या करना पड़ता था, अपनी जिंदगी जीने के लिए, जीवन को निर्वाह करने के लिए उसके आसपास जो भी संसाधन थे वो उस पर निर्भर होता था। जैसे मान लो उसके आसपास जो जंगल है वहां पे उसे कंदमूल मिल जाता था तो वो कंदमूल को खा लेता था, ठीक है। या फिर मान लो किसी पेड़ पे उसको कोई फल मिल जाता था, वो फल को खा लेता था, ठीक है, और जीवन जीता था। या फिर उसके आसपास कोई पशु होता था और उस पशु का वो क्या करता था, शिकार करता था, उस पशु को मार देता था और उसको मारकर उसका मांस के रूप में उसको खाता था। यानी कि जब मानव आदिम अवस्था में था तो उसके आसपास जो भी संसाधन उसको मिलते थे वो उससे ही अपना जीवन निर्वाह करता था, ये आपको बताया गया है, ठीक है। ये सारा हमें कहाँ पे पढ़ना होता है, Geography के अंदर। क्लियर है? और आगे देखते हैं। देखिए समय बीतने के साथ साथ जैसे जैसे समय बीता, आदि मानव जो था वो अपनी आदिम अवस्था से आगे बढ़ा और तकनीकों का विकास किया, ठीक है, टेक्नोलॉजी का विकास होने लगा। मानव ने प्राकृतिक संसाधन जो भी, चाहे भूमि हो, चाहे मृदा हो, चाहे वो जल हो, उसका उपयोग करते हुए आहार उत्पादन प्रारंभ किया, ठीक है। आदिम अवस्था में जब मानव था, यानी जब मानव आदि मानव की तरह जिंदगी जीता था, तब वो खेती नहीं करता था। याद रखिए स्टार्टिंग में वो खेती नहीं करता था, उसे तो वो जो जंगलों में जो उग जाए, चाहे कोई पेड़ उगा हो या कोई कंदमूल उगा हो, वो उसको खा लेता था, ठीक है, जानवरों का शिकार करता था। लेकिन धीरे धीरे टेक्नोलॉजी का विकास हुआ, उसके अंदर ज्ञान आया, उसको समझ आई, ठीक है। तो उसने भूमि का उपयोग करा, मिट्टी का उपयोग करा, जल का उपयोग करा, और इस तरीके से उसने परमानेंट रूप से, यानी उसने स्थायी, ठीक है, उसने स्थायी रूप से क्या शुरू करा, कृषि शुरू कर दी, यानी स्थायी रूप से उसने कृषि स्टार्ट कर दी, ठीक है, स्थायी कृषि स्टार्ट कर दी। अब जैसे ही उसने स्थायी कृषि स्टार्ट की, उसका जो जीवन है वो बदलने लगा। अब जब वो स्थायी रूप से कृषि करेगा तो उसको एक जगह परमानेंट रूप से बसना पड़ेगा, यानी इस तरीके से फिर मानव की बस्तियां बस गई, ठीक है। स्थायी कृषि की शुरुआत हुई, फिर बस्तियां बसी, फिर धीरे धीरे एक समाज बनने लगा, लोग घरों में रहने लगे। पहले तो वो जंगलों में रह लेते थे, बारिश आती थी तो जो गुफाएं होती थी उसमें छुप जाते थे, ठीक है, पेड़ पौधों के नीचे छुपने की कोशिश करते थे, अपने आप को बचाने की कोशिश करते थे। लेकिन धीरे धीरे टेक्नोलॉजी का विकास होता है, उसको कृषि करनी आ गई, कृषि करनी आ गई तो उसने बस्तियां बसानी शुरू कर दी। तो इस तरीके से उसकी जो भोजन की आदतें थी वो बदली। अब वो पहले की तरह कुछ भी मिल जाए कंदमूल वगैरह ऐसे नहीं खाता, बल्कि वो उगाता है फसलों को, फिर उससे जो भोजन प्राप्त होता है उसको खाने लगा। वस्त्र, कपड़े भी अब वो पहले क्या था, पहले तो वो वस्त्र भी नहीं पहनते थे या पत्ते वगैरह लपेट के काम चला लेते थे, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने वस्त्र को पहनना शुरू करा, वस्त्र बनाने शुरू करे, ठीक है। और मौसमी दशाओं के अनुसार ही उन्होंने अपने आप को एडजस्ट करना शुरू कर दिया, यानी कि जब सर्दी का मौसम होता था तो वो ऊनी कपड़े या ऐसे कपड़े जो उसको सर्दी से बचाए वो पहनने शुरू कर दिए। सर्दियों के मौसम में गर्म तासीर की चीज़ों का खाना शुरू कर दिया, क्योंकि वो धीरे धीरे उनको समझ उनकी विकसित होने लगी थी, ठीक है। तो भूगोल के एक छात्र के रूप में आपको धरातल पर, आपको मतलब भूमि पर जो भी विभिन्नता दिखाई देती है, ठीक है, विभिन्नता वाले सभी सत्यों के विषय में जानने के लिए कहीं ना कहीं उत्सुक होना चाहिए। कहने का मतलब है कि आप भूगोल के एक स्टूडेंट हो, आपके सामने आसपास जो भी संसाधन है धरातल पे, ठीक है, वो सारे संसाधन आप देखते हो, उनको देखकर कहीं ना कहीं आपके अंदर उत्सुकता जागनी चाहिए उन सब के बारे में जानने के लिए। और इन सभी उत्सुकताओं का जवाब आपको कहाँ पे मिलेगा, भूगोल के अंदर मिलेगा। तो अब आपको समझ में आया कि हमको भूगोल क्यों पढ़ना चाहिए। आपका क्वेश्चन यहाँ पे क्या था, हमें भूगोल क्यों पढ़ना चाहिए। तो देखिए सिंपल भाषा में अगर मैं आपको समझाऊं तो देखिए आप एक और एग्जाम्पल से समझिए। देखिए जब कोई बच्चा जन्म लेता है, मान लीजिए कोई बच्चा है, उसका जन्म होता है, तो बच्चे का जब जन्म होगा तो अपने चारों ओर क्या देखेगा, अपने सराउंडिंग में क्या देखेगा, ठीक है। उसको भाई उसके माता पिता दिख सकते हैं, पड़ोसी दिख सकते हैं, दोस्त दिख सकते हैं। अगर उसको बाहर ले जाते हैं तो उसको सड़कें दिखाई देंगी, ठीक है, कहीं नदी के पास से ले जाएंगे नदी दिखाई देगी, पेड़ पौधे, आसमान, ठीक है, बादल, उसको सारी चीज़ें दिखाई देंगी। तो वो सराउंडिंग में जिन चीज़ों को देखता होगा बच्चा, बेशक से वो बोल नहीं पाता, छोटा बच्चा है, लेकिन उसके मन में बहुत सारे सवाल उठते होंगे कि ये सब क्या है, कैसे है, क्यों बना, किसने बनाया, कैसे बनाया, बहुत तरह की चीज़ें हैं। ऐसे ही जब बच्चा धीरे धीरे बड़ा होने लग जाता है तो उसके मन में बहुत तरह के सवाल आते हैं और वो उन सब चीज़ों के बारे में जानना चाहता है। हम अपने सराउंडिंग के बारे में जानना चाहते हैं। हमारे पास जो भी प्राकृतिक संसाधन है, चाहे वो पेड़ पौधे हैं, चाहे वो जीव जंतु हैं, चाहे मनुष्य हैं, ठीक है, या फिर मान लीजिए वो नदी, पहाड़, जंगल जो भी है, उन सबको देखकर हमारे मन में बहुत सारे सवाल आते हैं। तो उन सभी सवालों का जवाब हमको कहाँ पे मिलेगा? Geography में मिलेगा, ठीक है, Geography में, भूगोल में। तो ये आपको क्लियर समझ में आया। अब चलते हैं हम थोड़ा सा और देखते हैं। देखिए हम अपने आसपास में, अपने सराउंडिंग में क्या देखते हैं, जो हम अपने सराउंडिंग में देखते हैं हमारे मन में उसको बारे में जानने का विचार उत्पन्न होता है। जैसे मान लीजिए हम अपने आसपास में पशुओं को देखते हैं तो हमारे मन में पशुपालन के बारे में जानकारी, ठीक है, प्राप्त करने का मन करता होगा। या मान लीजिए हम पहाड़ों को देखते हैं तो ये पहाड़ भी कहीं ना कहीं हमारे प्राकृतिक संसाधन के रूप में है, इसके बारे में जानना चाहते हैं। नदी देखते हैं तो नदी के बारे में जानना चाहते हैं, ठीक है। वनों को देखते हैं तो वन के बारे में जानना चाहते हैं। सोलर एनर्जी, सूर्य से जो उत्पन्न होने वाली एनर्जी है, कैसे उसको बिजली में कन्वर्ट किया जाता है उसको जानना चाहते हैं, ठीक है। विंड जो पावर होती है, जो जो पवन ऊर्जा होती है उसका कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है, इन सब चीज़ों को जानने का हमारा मन करता है, हम उसको जानने के लिए उत्सुक रहते हैं। और इन सभी सवालों का जवाब हमको कहाँ पे मिलता है? Geography में मिलता है, ठीक है, भूगोल में मिलता है। इसलिए भूगोल जो है हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब देखो, अब ये तो मैंने समझा दिया, आपको समझ में आ गया। अब सीधा सीधा पेपर में मान लो क्वेश्चन आ जाए कि हमें भूगोल क्यों पढ़ना चाहिए, तो आप कैसे लिखोगे? ये देखो, अब मैं आपको सीधा आंसर वाली लैंग्वेज समझाता हूँ। देखिए पेपर में आए तो आपको ऐसे लिखना है, अपने इर्द गिर्द यानी हमारे सराउंडिंग में जो भी चीजें हैं उसको समझने के लिए हमको क्या पढ़ना है? भूगोल पढ़ना है। क्लियर। सेकंड पॉइंट, अपने आसपास के जो संसाधन हैं, चाहे वो प्राकृतिक संसाधन हो, मानव निर्मित संसाधन हो, ठीक है, हमको उसके लिए भी Geography पढ़नी पड़ती है। जलवायु जो है हमारे, उस जलवायु को समझने के लिए, ठीक है, वेदर को समझने के लिए भी हमें Geography की जरूरत पड़ती है। मानव समाज में पाई जाने वाली जो विभिन्नता है, जो वैरायटी है, हमारे समाज में अलग अलग तरह की विभिन्नता देखने को मिलती है। एग्जाम्पल देखिए, राजस्थान में आप जाते हो, वहां पे लोगों का पहनावा और खान पान अलग दिखेगा, क्लियर है। केरला में जाओगे तो आपको वहां पे लोगों को का पहनावा, खान पान अलग दिखेगा। तो लोगों के बीच में जो ये विभिन्नता है, समाजों में जो ये जो विभिन्नता है, वैरायटी है, ये कहाँ है और क्यों है, तो इसको समझने के लिए भी हमको भूगोल पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। भूपृष्ठ, हमारी जो पृथ्वी है उसमें जो विविधता है, पृथ्वी में विविधता कैसे है, आपको कहीं पे नदी दिखेगी तो कहीं पहाड़ दिखेंगे, कहीं पे समतल दिखेगा, कहीं पे पठार दिखेगा, कहीं पे मरुस्थल दिखेगा, ठीक है, कहीं पे रेगिस्तान आपको देखने को मिलता है, कहीं पे झीलें देखने को मिलती हैं। ये जो भूपृष्ठ पे जो विविधता है इसके बारे में भी समझने के लिए हमें Geography मदद करेगी। प्राकृतिक संसाधनों की जो विभिन्नता है उसको समझने में Geography मदद करेगी। संसाधनों का सही तरीके से उपयोग कैसे करना है इसको भी हमें Geography के जरिए ही पता लगेगा। तो भूगोल क्यों पढ़ना चाहिए, तो आप इतना बड़ा आंसर लिख सकते हो, आपको क्लियर समझ में आया होगा, ठीक है। क्योंकि किताब पढ़ोगे बहुत टफ है, आपको समझने में थोड़ी दिक्कत होगी, आसान भाषा में समझिए। और मैं इसमें आपको केवल काम की चीजें पढ़ाऊंगा, जो फालतू की चीजें अगर दे रखी है तो उसको नहीं पढ़ाऊंगा, उससे आपका टाइम भी बचेगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन बन जाता है कि bhugol kya hai. NCERT में पहला क्वेश्चन तो यही था कि हमको भूगोल क्यों पढ़ना है, Geography क्यों पढ़ना है। फिर सेकंड नंबर पे क्वेश्चन बनता है कि bhugol kya hai, व्हाट इज Geography. अगर आपने इतना समझ लिया इससे पहले वाला टॉपिक, तो आप Geography को आराम से डिफाइन कर सकते हो, बता सकते हो कि Geography क्या है, ठीक है। अब थोड़ा सा ना देखते हैं कि Geography जो शब्द है, ये शब्द आया कहाँ से, इसको कौन लेकर आया, इसका क्या मतलब होता है, इसको समझेंगे, फिर आगे हम Geography को समझते हैं। देखिए सबसे पहले ये जो भूगोल शब्द है, ठीक है, इसका प्रयोग किसने करा था? इरेटोस्थेनीज इनका नाम है। ये एक भूगोलवेता है, ठीक है, एक विद्वान है जो कि ग्रीक विद्वान है, ठीक है, ग्रीक विद्वान है। तो ये शब्द जो है ग्रीक भाषा के दो मूल शब्दों से बना था। इन्होंने Geography शब्द सबसे पहले लेकर आए थे और Geography शब्द जो है दो शब्दों से मिलकर बना था ग्रीक भाषा के, एक तो है जियो, दूसरा है ग्राफोस, ठीक है। जियो का मतलब क्या होता है? हमारी पृथ्वी, हमारी भूमि। जियो का मतलब है हमारी पृथ्वी और ग्राफोस का मतलब होता है वर्णन करना, यानी कि डिस्क्रिप्शन, वर्णन करना, विस्तार से समझाना। यानी हमारी अगर दोनों शब्दों को हम मिला दें तो क्या बनेगा? अब देखो पृथ्वी और वर्णन करना, तो दोनों शब्दों को मिलाकर अगर हम अर्थ बनाएं तो इसका मतलब हो जाएगा पृथ्वी का वर्णन करना, ठीक है। यानी कि Geography का मतलब क्या है? पृथ्वी का वर्णन करना। अब पृथ्वी को हम और डिटेल में जाने तो पृथ्वी को मानव का आवास कहा जाता है, यानी जो पृथ्वी है वो मानव का घर है। हम सब कहाँ रहते हैं? पृथ्वी में रहते हैं। हमारे जो देश है कहाँ है? पृथ्वी में। क्लियर है? तो भूगोल का मतलब क्या है? पृथ्वी का वर्णन, ठीक है। पृथ्वी क्या है? मा-, मानव का घर है, जीव जंतुओं का घर है। विद्वान भूगोल को मानव के निवास के रूप में पृथ्वी का वर्णन करते हैं, ठीक है। जो विद्वान है वो क्या कहते हैं भूगोल को? भूगोल को कहते हैं कि भूगोल जो है, ठीक है, उसमें भूगोल में पृथ्वी है और पृथ्वी क्या है? एक तरह से मानव का निवास का स्थल है और इसी का वर्णन किया जाता है भूगोल के अंतर्गत, ये आपको बताया गया है। तो सबसे पहले इस शब्द को का इस्तेमाल किसने करा था? इरेटोस्थेनीज, ठीक है। कहाँ के विद्वान थे ये? ग्रीक विद्वान थे। क्या दो शब्द बताए थे? एक जियो था, एक ग्राफोस था। जियो का मतलब क्या था? पृथ्वी। ग्राफोस का मतलब क्या था? वर्णन करना। दोनों को जोड़ दे तो क्या मतलब होता है? पृथ्वी का वर्णन करना, ठीक है। पृथ्वी का वर्णन किसमें किया जाता है? भूगोल में किया जाता है। इतना समझ में आया? इसके बाद देखो, पृथ्वी को मानव के आवास के रूप में, यानी पृथ्वी जो है मानव का घर है, तो इसलिए इसको पृथ्वी को मानव के घर के रूप में इसका अध्ययन किया जाता है भूगोल के अंतर्गत। ये आसान था, आपको समझ में आया होगा। अब हम चलते हैं, थोड़ा सा समझते हैं कि भाई bhugol kya hai, ठीक है। लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा पृथ्वी को समझ लेते हैं, फिर आगे देखेंगे। देखिए पृथ्वी जो है हमारा आवास है, यानी हम सभी अर्थ पे रहते हैं और ये पृथ्वी पर रहने वाले अन्य जो छोटे बड़े जो प्राणी हैं उनका भी आवास है। यानी पृथ्वी में केवल आप नहीं रहते, जीव जंतु भी तो पृथ्वी में ही रहते हैं, पेड़ पौधे वनस्पति सब पृथ्वी में ही है। तो ये हमारे साथ साथ जो अन्य प्राणी हैं उनका भी आवास है। पृथ्वी की सतह जो है वो एक रूप नहीं है, यानी जो पृथ्वी का सरफेस है वो सभी जगह एक जैसा नहीं है। कहीं पे आपको समतल दिखेगा, मैदान दिखेंगे, तो कहीं पे पहाड़ी एरिया है, ऊबड़ खाबड़ भी है, तो कहीं पे आपको बंजर जगह दिखेगी, तो कहीं पे हरे भरे वन दिखेंगे, ठीक है। तो इसके जो, इसका जो सरफेस है वो एक जैसा नहीं है, ठीक है। इसके भौतिक स्वरूप में बहुत ज़्यादा भिन्नता है। फिजिकली अगर हम इसको देखें तो भिन्नता देखने को मिलती है। कभी हमें कहीं पे पहाड़ दिखते हैं, ठीक है, पर्वत पहाड़ियाँ, कहीं पे हमें को घाटियाँ दिखती हैं, कहीं पे मैदान, बड़े बड़े मैदान दिखते हैं, घास के मैदान वगैरह हो जाते हैं, कहीं पे पठार है, कहीं पे समुद्र है, कहीं पे झील है, कहीं पे रेगिस्तान है, ठीक है, ठंडा रेगिस्तान, कहीं पे ऐसा भी रेगिस्तान है जो रेत है चारों तरफ, ठीक है, कहीं पे हमें वन है, फॉरेस्ट है, उजाड़ क्षेत्र भी देखने को मिलता है। तो ये है। तो अगर आपसे पूछे पृथ्वी कैसा है, तो पृथ्वी की सतह बताना एक जैसी नहीं है, पृथ्वी पे ये सारी चीजें हैं। और यहाँ सामाजिक और सांस्कृतिक तत्वों में भी भिन्नता पाई जाती है। सामाजिक और सांस्कृतिक तत्व ना, मैं आगे एक टॉपिक है वहां पे आपको डिटेल में समझा दूंगा। यहाँ पे आप पृथ्वी के बारे में थोड़ा सा देख लीजिए, एक बार आप इसको ध्यान से देख लो, आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए। अब बात करते हैं, हमारे मेन क्वेश्चन पे आ जाते हैं, पृथ्वी क्या है, अभी सॉरी bhugol kya hai, ठीक है। भूगोल हमने क्या पढ़ा था कि एक विद्वान थे, उन्होंने दो शब्द दिए थे, जियो और ग्राफोस, उससे मिलकर बना था। जियो का मतलब पृथ्वी था और ग्राफोस का मतलब वर्णन करना था, यानी पृथ्वी का वर्णन करना। तो देखिए, अब अगर पेपर में क्वेश्चन आ जाता है तो आपको इस लैंग्वेज में लिखना है, भूगोल जो है वो पृथ्वी का वर्णन है, पृथ्वी जो है वो मानव का घर है, यानी मानव का आवास है। मानव प्रकृति के साथ परस्पर अन्योन्य क्रिया, इंटरेक्शन करता है। मानव क्या करता है, प्रकृति, नेचर, हमारा जो पर्यावरण है हमारे चारों, चारों तरफ, उसके साथ हमेशा क्या करता है, इंटरेक्शन करता है, अन्योन्य क्रिया करता है। इसको हिंदी में अंतर संबंध, अंत्य संबंध ऐसे भी कुछ कहा जाता है, ठीक है। तो ये करता है। अब ये इंटरेक्शन क्या होगा ये आपको शायद ना समझ में आया हो, मैं आगे इसको डिटेल में समझाऊंगा कि प्रकृति है एक तरफ, एक तरफ मानव है, कैसे वो उससे जुड़ा हुआ है, ये सारा आपको समझाऊंगा। आगे देखो, भूगोल को क्षेत्रीय भिन्नता का अध्याय और अध्ययन भी माना जाता है। सॉरी, देखिए भूगोल में क्या होता है, क्षेत्रीय भिन्नताओं को भी पढ़ा जाता है। क्षेत्रीय भिन्नता कैसे है, दो क्षेत्र को कंपेयर करो। जैसे मान लो आप एक ले लो कोई राज्य है भारत का, मान लीजिए आप जम्मू कश्मीर को ले लो, दूसरी तरफ आप उत्तर प्रदेश को ले लो, आप दोनों क्षेत्रों में भिन्नताएं देखने को पाओगे, ठीक है। क्षेत्रफल भी उनका अलग होगा, वहां पे जो मौसम है वो भी अलग होगा, वहाँ की भूमि जो है वो अलग होगी, कहीं पे ज़्यादा उपजाऊ होगी तो कहीं पे कम उपजाऊ होगी, कहीं पे पहाड़ वगैरह ज़्यादा मिलेंगे तो कहीं पे नहीं मिलेंगे, कहीं पे मरुस्थल हो सकता है, ऐसे डिफरेंस हो सकते हैं। तो जो क्षेत्रीय भिन्नता होती है ना, उसका अध्ययन भी हम भूगोल में करते हैं। अब इंटरेक्शन वाला टॉपिक जो है मैं आपको समझाऊंगा ताकि आपको समझ में आए। अब मैं आपको बताता हूँ कि मानव कैसे प्रकृति के साथ इंटरेक्शन करता है, ठीक है। मानव प्रकृति पे जुड़ा हुआ है। अब समझिए, ध्यान से देखो, एक तरफ मैंने पृथ्वी रख दिया है, अब इसी को पृथ्वी में ये सारी चीजें हैं, इसको मैं प्रकृति लिख देता हूं। क्यों? क्योंकि ये हमने नहीं बनाया, ठीक है। ये जो भूमि की आकृति है, पर्यावरण है, महासागर, पहाड़, नदी, वन, रेगिस्तान, ये मानव ने थोड़ी बनाया, ये तो हमको भगवान ने दिया है, यानी नेचर ने दिया है, प्रकृति ने दिया है। तो एक तरफ प्रकृति है, दूसरी तरफ मानव है। अब मानव और प्रकृति के बीच में कैसे इंटरेक्शन होता है इसको समझिए। देखिए, मानव ने क्या करा, मानव ने देखा प्रकृति ने, नेचर ने हमको क्या दिया, नेचर ने हमको स्थल आकृति दी, यानी मान लीजिए भूमि दी। स्थल आकृति में बहुत तरह की चीजें आ जाती है, स्थल अलग-अलग आकार की होती है, ठीक है, इसमें उबड़ खाबड़, समतल, पहाड़ी क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र सब आ जाएगा, लेकिन इसको छोड़ दो आप, बस एक चीज यहाँ पे देखो, भूमि। देखो नेचर ने, प्रकृति ने हमको क्या दिया, भूमि दिया। अब मानव ने क्या करा, भूमि के साथ इंटरेक्शन करा और भूमि को यूज कर लिया। कैसे? मानव ने भूमि को खेती योग्य बनाया, ठीक है, उसको काट के जंगल वगैरह, झाड़ी वगैरह काटा, उसको साफ किया, उस पर जुताई करी, उसको खेत के रूप में कन्वर्ट कर दिया। और खेत के रूप में कन्वर्ट करके मानव ने क्या किया, खेती की। यानी मानव का इंटरेक्शन किससे हुआ, जमीन के साथ। मानव कई सारी क्रियाएं जमीन के साथ करता है, जो कि आपको यहाँ पे समझ में आई, ठीक है। फिर मानव ने क्या करा, जमीन पर अपने रहने के लिए बस्तियां बसानी शुरू कर दी, पूरा का पूरा सेटलमेंट बनाया, यानी बस्तियां बनाई, ठीक है। मानव ने जमीन पे, भूमि पर सड़कें बनानी शुरू कर दी। मानव ने भूमि में देखा कि यहाँ पे तो कुछ खनिज संसाधन है, तो उस खनिज संसाधन को निकालने के लिए मानव ने क्या करा, भूमि में खनन करना शुरू कर दिया। तो आप देखो मानव ने भूमि का कैसे कैसे उपयोग करा, खेती करी, बस्तियां बसाई, सड़कें बनाई, खनन किया। इसके अलावा और भी बहुत सारे उपयोग हो सकते हैं। तो ये होता है प्रकृति और मानव के बीच में इंटरेक्शन। क्या प्रकृति के बिना मानव का जीवन संभव हो पाता? तो नहीं हो पाता, क्योंकि हमें कहीं ना कहीं हम इन सब चीज़ों पे निर्भर होते हैं। ये आपको समझ में आया। इसी तरीके से हमारे चारों ओर जो पर्यावरण है, मानव ने पर्यावरण का इस्तेमाल करा, ठीक है। महासागर, महासागर के साथ भी मानव ने अन्योन्य क्रिया करी है, इंटरेक्शन किया है। कैसे? अब महासागर जो है, आपने देखा होगा कि महासागरों का इस्तेमाल जो होता है ये व्यापार के लिए किया जाता है, ठीक है। मानव के पास बड़े बड़े मा, मानव ने जहाज बनाए हैं, समुद्री जहाज, उसके जरिए वो एक देश से दूसरे देश में यात्रा करने के लिए भी इसका इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, व्यापार के लिए भी इसका इस्तेमाल करते हैं। तो बहुत सारे तरीके हो जाएंगे। समुद्री महासागरीय जो जीव हैं उसको अभी मानव ने इस्तेमाल करा, वहाँ से मछलियाँ जो भी उसको मिली उसने उसको मारा, उसको खाया, जो भी किया, ठीक है। तो ये सब क्या है, इंटरेक्शन है। पहाड़, पहाड़, पहाड़ी क्षेत्र जो थे, अब पहाड़ी क्षेत्र जो होते हैं ऊबड़ खाबड़ ऊंचे नीचे होते हैं, लेकिन मानव ने उस क्षेत्र का भी इस्तेमाल कर लिया। कैसे? टूरिज्म के लिए मानव ने पहाड़ी क्षेत्रों को टूरिज्म के लिए यूज किया, ठीक है। और क्या करा, मानव ने पहाड़ में खेती भी करी। अब पहाड़ में आप सोचोगे खेती कैसे होंगे, पहाड़ में जो ऊंचा नीचा होता है ना, तो सी, सीढ़ी नुमा खेती बोलते हैं। पहाड़ी क्षेत्र में जो खेती होती है सीढ़ी नुमा होती है, यानी पहाड़ ऐसा ऊंचा है, फिर उसके नीचे, फिर उसके नीचे, फिर उसके नीचे, इस तरीके से उसने खेत बनाए और खेती भी करी, टूरिज्म के लिए यूज भी करा, और भी बहुत सारे कामों के लिए यूज करा। यानी हमारा प्रकृति के साथ क्या होता है, इंटरेक्शन होता है। नदियों का इस्तेमाल करा, नदी के जल का इस्तेमाल करा, सिंचाई के लिए पानी का इस्तेमाल करा, पीने के लिए पानी का इस्तेमाल करा, ठीक है। वनों का इस्तेमाल करा, वनों में मिलने वाली जो लकड़ियां हैं उस लकड़ियों का इस्तेमाल करा, लकड़ियों के इस्तेमाल से उसने बहुत सारे फर्नीचर, जहाज और खे, खेल खिलौने की चीज़ें, ठीक है, ये सारी चीज़ें बनाई। रेगिस्तान, हर ये सारी प्राकृतिक चीजें जो हैं इन सभी के साथ मानव ने क्या करा, इंटरेक्शन करा। तो यही होता है प्रकृति और मानव के बीच में अन्योन्य क्रिया। अभी हमने पढ़ा था ना, मानव प्रकृति के साथ परस्पर लगातार अन्योन्य क्रिया करता है, कई तरह की क्रियाएं करता है, जिससे कि मानव क्या करता है, प्रकृति में मिले हुए संसाधनों का इस्तेमाल कर पाता है। अब नेचर ने क्या करा, हमको भूमि दे दी, अब हमने भूमि का क्या इस्तेमाल करा, खेती करके वहां पे फसल उगा दी, समझ गए हो ना। तो ये चीजें आपको यहाँ बतानी थी, तो आई होप आपको ये लाइन जो है समझ में आई होगी। अब एक चीज और समझिए, देखिए भूगोल को हम दो हिस्सों में बांट के पढ़ते हैं। भूगोल जो है इसको हम दो हिस्सों में बांट के पढ़ेंगे। एक तो हमारा हो जाएगा मानव भूगोल, ठीक है, और एक हो जाएगा हमारा भौतिक भूगोल। अब भौतिक भूगोल में हमारे चारों ओर जो भी चीजें उपलब्ध होती हैं इन सबको भौतिक में देखते हैं, ठीक है। जैसे कि ये जो ये सारा का सारा हम भौतिक भूगोल में पढ़ते हैं, जिसमें हमारे स्थल आकृति हो जाएगी, उसमें हमारा मरुस्थल हो जाएगा, रेगिस्तान हो जाएगा, पहाड़ी क्षेत्र हो जाएगा, मैदान हो जाएगा, ठीक है, उसमें चाहे वो नदी हो चाहे वो महासागर हो, सब कुछ आ जाएगा। पर्यावरण, महासागर, पहाड़, नदी, वन, रेगिस्तान, ये सारी की सारी चीज़ें जो नेचर ने बनाई है, जो हमें फिजिकली दिखती है, अवेलेबल है, इसको भौतिक भूगोल में पढ़ते हैं, ठीक है। और मानव भूगोल में कौन सी चीज़ें पढ़ते हैं, वो चीज़ें जो मानव ने बनाई है, जो मानव से रिलेटेड चीज़ें हैं, वो सब हम मानव भूगोल में पढ़ते हैं। मानव भूगोल में खेती किसने करी, मानव ने करी। बस्तियां किसने बसाई, अब बस्तियों में देखो घर बनाए मानव ने, छोटे घर भी हो सकते हैं, बड़े घर भी हो सक-, हो सकते हैं, लकड़ी के घर भी हो सकते हैं, सीमेंट बालू के घर भी हो सकते हैं, तो वो किसने बनाए, मानव ने बनाए, तो ये मानव भूगोल में पढ़ते हैं। सड़कों का निर्माण किसने करा, मानव ने करा, ठीक है। सड़कें चाहे वो जैसे भी बनाई हो उसने, चाहे वो मिट्टी की सड़क बनाई हो, ईंट की सड़क बनाई हो, ठीक है, चाहे वो कंक्रीट की सड़क बनाई हो, या वो जो तारकोल होता है उसकी सड़क बनाई हो, जो भी बनाया हो वो सब मानव ने बनाया। तो ये सब किस में आता है, मानव भूगोल में। खनन हो गया, इसके अलावा व्यापार करना, ठीक है, पशुपालन करना, उद्योग लगाना, ठीक है, उद्योग, व्यापार, और ये जो संचार होता है हमारा, कम्युनिकेशन वगैरह, ठीक है, ये सब कुछ हम कहाँ पे पढ़ते हैं, मानव भूगोल में पढ़ते हैं, ठीक है। तो आप भूगोल को दो कैटेगरी में बांट देते हैं, भौतिक और मानव। और भौतिक में क्या चीजें आ जाती है, मानव भूगोल में क्या चीजें आती हैं, ये आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। अब देखो ये NCERT से मैंने लाइन उठाई है और NCERT में आपको देखो किस तरीके से समझाया हुआ है। आप इन लाइनों को समझोगे ना, अगर इन लाइनों को पढ़ोगे तो आप इसका कुछ अलग ही मतलब निकाल लोगे। हो सकता है आपको इसका मतलब भी समझ में ना आए, लेकिन अगर आपने अभी तक वीडियो को ध्यान से देखा है तो आपको मैं आसान भाषा में समझाऊंगा तो समझ में आएगा। पहले तो मैं इसको बिल्कुल ऐसे ही पढ़ देता हूँ जिस भाषा में लिखा हुआ है, फिर मैं आपको इसका मतलब समझाता हूँ। देखिए NCERT कहती है कि भौतिक पर्यावरण, भौतिक पर्यावरण जो भी हमें मिलता है एक मंच प्रस्तुत करता है, ठीक है, जिस पर मानव समाज ने अपने सृजनात्मक क्रियाकलापों का ड्रामा अपनी तकनीकी विकास से प्राप्त उपकरणों के द्वारा मंचित किया। समझ में आया? एक बार मुझे कमेंट में जरूर बताना, इस लाइन को पढ़ के आपको समझ में आया कुछ? नहीं आया तो भी बताओ, आया तो भी बताओ, मैं आपको उसका मतलब समझाता हूँ क्या कहना चाह रहा है। देखिए ये कह रही है NCERT की भौतिक पर्यावरण, हमारे चारों ओर जो हमें प्रकृति ने एक पर्यावरण दिया है जिसमें नदी, पेड़ पौधे, पहाड़, जंगल सब कुछ आ जाता है, जो भी हमें नेचर ने, प्रकृति ने दिया है, तो वो पर्यावरण जो है हमको एक मंच देता है। मंच का मतलब है हमको एक ऑप्शन देता है, हमको एक प्लेटफॉर्म दे देता है कि भाई जैसे नेचर ने हमको भूमि दे दी तो भूमि हमारे लिए एक मंच हो गई। अब मनुष्य क्या करेगा, मानव समाज यानी हम क्या करेंगे, अपनी सृजनात्मक क्रियाकलापों से यानी अपनी क्रिएटिविटी दिखाएंगे। अब हमको भूमि मिल गई, भूमि में जंगल उगा हुआ है, घास उगी हुई है, उबड़ खाबड़ सी है थोड़ी सी वो। अब हमको अपनी क्रिएटिविटी दिखानी है, यानी हमें अपना दिमाग लगाना है, विवेक का इस्तेमाल करना है, सोचना समझना है, फिर हमको उस भूमि को, ठीक है, सजाना संवारना है और अपने तकनीकी विकास, जो भी हमारे पास टूल्स हैं, जो भी हमारे पास औजार हैं, उन सब औजारों का इस्तेमाल करके उसको खेती योग्य बनाना है। मैं आपको इस एग्जाम्पल में भूमि को मैंने डाल के बता दिया, ठीक है। अब नेचर ने हमको भूमि दे दी, भूमि में क्या था, ऊपर नीचे था, उबड़ खाबड़ था थोड़ा, उसमें गड्ढे थे, उसमें पेड़ पौधे थे। मानव ने क्या करा, उसने अपनी क्रिएटिविटी दिखाई, उस भूमि को एक खेत के रूप में कन्वर्ट कर दिया, ठीक है, खेत बना दिया। कैसे बनाया, तकनीकी विकास। तकनीकी विकास में उसके पास चाहे फावड़ा हो, चाहे वो हल हो, जो भी उसके पास इक्विपमेंट थे, जो भी उस, उसके पास उपकरण थे, उस उपकरण का इस्तेमाल करके उसने उस भूमि को खेती योग्य बना दिया। यही आपको बताया गया, यानी प्रकृति हमको मौका देती है और उस मौके का इस्तेमाल हम करते हैं अपनी सूझबूझ से, अपनी क्रिएटिविटी दिखाकर, हमारे पास जो भी तकनीकी विकास है और उस चीज़ को हम कन्वर्ट कर देते हैं। क्लियर समझ में आया? ये मैंने एग्जाम्पल इसमें फिट करके समझाया ताकि आपको समझ में आए। अब दूसरा एग्जाम्पल देखें, आ, एक लाइन मुझे याद आ रही है, NCERT के अंदर ही मैंने पढ़ा था, आप NCERT में पढ़ोगे आपको समझ में आएगा। एक कवि कहता है, ठीक है, कवि क्या कहता है कि जो नेचर है, जो प्रकृति है, प्रकृति कहती है कि भाई मैंने तुम्हें क्या दिया, प्रकृति ने मान लीजिए हमें भूमि दी, तो मानव ने क्या करा, उस भूमि का इस्तेमाल कर लिया, भूमि पे घर बना दिए, भूमि पर खेती शुरू कर दी, ठीक है, भूमि पे व्यापार शुरू कर दिया। तो मानव ने उसका अपने अपने तरीके से इस्तेमाल कर दिया। अब ने, प्रकृति ने हमको रात दी, रात क्या है, रात में अंधेरा होता है, तो हमने उस अंधेरे की समस्या को दूर करने के लिए दीपक बना दिया, <clears throat> समझ रहे हो, दीपक बना दिया। तो यानी नेचर ने हमको दिया, फिर हमने अपनी क्रिएटिविटी, अपनी सृजनात्मक क्रियाकलापों के द्वारा, टेक्नोलॉजी के द्वारा उसको दूसरी चीजों में कन्वर्ट कर दिया, उस समस्या को दूर कर दिया। ये आपको यहाँ पे बताया जा रहा है। आई होप आपको समझ में आया होगा। आगे चलते हैं। देखिए भूगोलवेता, जो भूगोलवेता होते हैं वो मात्र धरातल पर तथ्यों में विभिन्नता का अध्ययन नहीं करते। ये मत सोचना कि जो भूगोलवेता है वो केवल फैक्ट या जो वैरायटी है धरती पे उसी का अध्ययन करते हैं, बल्कि उन कारकों का भी अध्ययन करते हैं, उन कारण का भी अध्ययन करते हैं जो विभिन्नताओं के कारण होते हैं। किस कारण ये विभिन्नता है। अब देखो जैसे कि मतलब एग्जाम, यहाँ पे भी आपको ये लाइन शायद ना समझ में आए, मैं आपको बताता हूँ। देखिए अब क्या है, आप देखोगे भारत में मान लीजिए भारत में कुछ जगह ऐसी है जहाँ पे पानी ज़्यादा है, वहाँ पे चावल की खेती होती है, ठीक है। भारत में कुछ जगह ऐसी है जहाँ पे पानी ज़्यादा है, वहाँ पे चावल की खेती होती है। तो दूसरी जगह ऐसी है, मान लो विदेशों में, मान लो चीन में कोई जगह ऐसी है जहाँ पे पानी की ज़्यादा मात्रा उपलब्ध नहीं है, तो वहाँ पे वो चावल की खेती नहीं करते, वो किसी और चीज़ को उगाते हैं। ये एग्जाम्पल से समझा रहा हूँ, ठीक है। अब देखो, तो जो भूगोलवेत्ता है ना, वो केवल विभिन्नता का अध्ययन नहीं करते, बल्कि उसके पीछे क्या कारण है उसका भी अध्ययन करते हैं। वो देखेंगे कि भाई यहाँ पे चावल क्यों उग रहा है, यहाँ पे चावल क्यों नहीं उग रहा है, तो वो समझते हैं कि यहाँ पे पानी उपलब्ध है इसलिए चावल उग रहा है, क्योंकि चावल को ज़्यादा पानी चाहिए, यहाँ पे पानी नहीं है तो यहाँ पे चावल नहीं उगाया जा रहा। अब मान लो मरुस्थल है जहाँ पे कम बारिश हो रही है या वहाँ पे ज़्यादा पानी उपलब्ध नहीं हो पाता, तो वहाँ पे क्या चावल की खेती हो पाएगी? नहीं। वहाँ पे किस चीज़ को उगाने की कोशिश करेंगे जो इसमें बिल्कुल पानी की जरूरत ना हो, ठीक है। तो आपको समझ में आया, यही आपको बताया जा रहा है। एग्जाम्पल के लिए देखो, फसल का स्वरूप, एग्जाम्पल भी दे रखा है। फसल का स्वरूप जो होता है वो एक प्रदेश से दूसरे प्रदेश में अलग होता है। ये भिन्नता एक तथ्य के रूप में होती है, ठीक है। देखिए बिल्कुल, मान लीजिए किसी जगह पे फसल कोई उगाई जाती है, दूसरी जगह पे फसल कोई दूसरी उगाई जाती है, तो इन दोनों के बीच में भिन्नता है। ऐसा क्यों है? तो इसके पीछे कारण कई सारे हो सकते हैं। मिट्टी, क्या पता वहां की मिट्टी उसके लिए सही ना हो। अब जैसे देखो कपास की खेती करनी है, तो कपास की खेती क्या आप कहीं भी कर लोगे? नहीं, आप उसी जगह पे कपास की खेती कर पाओगे जहां पे काली मिट्टी उपलब्ध होगी, ऐसी मिट्टी उपलब्ध होगी जिसपे कपास उगता होगा, ठीक है। यानी मिट्टी भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर जलवायु भी वैसी होनी चाहिए, ठीक है। बाजार में डिमांड भी होनी चाहिए उस चीज की। किसानों के पास क्या व्यय करने की क्षमता है, अच्छे बीज खरीदने की, अच्छे बीज उपलब्ध कराने की, अच्छे तरीके से उपकरण उपलब्ध कराने की, क्या किसानों के पास ये क्षमता है, तकनीकी निवेश की उपलब्धता वहां पे है या नहीं है, इन सारे पॉइंट को ध्यान में रखा जाता है, ठीक है। ये बताया जा रहा है आपसे, तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। आगे चलते हैं। अब देखो एक क्वेश्चन है आपके पेपर में ना बहुत ज्यादा आता है, मनुष्य और प्रकृति के बीच में जो अंतर संबंध होता है, जो इंटरेक्शन होता है, उसका मूल्यांकन करो। मैंने आपको बताया ना, मनुष्य और जो प्रकृति है, नेचर, उसके बीच में इंटरेक्शन होता है। भूमि मिली, भूमि का उसने कैसे इस्तेमाल करा, ये सब बताया मैंने आपको। इसके बीच में मूल्यांकन बताना है, इसका मूल्यांकन करना है, ये आपके पेपर में आता है एग्जाम में, और ये प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है, इसलिए मैंने आपको इसमें ले लिया है, ठीक है। ये पिछले साल के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, इसलिए यहाँ पे लिया है। आप इसको समझिए। देखिए क्या है, मानव ने क्या करा, अडेप्शन और मॉडिफिकेशन के माध्यम से प्रकृति के साथ समझौता करा। अडेप्शन का मतलब है प्रकृति की चीजों को अपनाना, और मॉडिफिकेशन का मतलब है प्रकृति से मिली हुई चीज को अपने हिसाब से मॉडिफाई कर देना, उसमें कुछ बदलाव कर देना, ठीक है। अब देखो भाई, प्रकृति ने, जैसे मान लो भारत में प्रकृति ने हमको एक जलवायु दी, एक मौसम दिया। अब हमारे यहाँ पे ठीक है, जुलाई से बारिश स्टार्ट हो जाती है और अगस्त सितंबर तक बारिश होती है। अब प्रकृति ने हमको ये चीज़ें उपलब्ध करा दी कि भाई नेचर से, अब इसको हम बदल नहीं सकते, हम नहीं चाहते, हम हम ये नहीं कर सकते कि हम जनवरी में बारिश करवा दें, ठीक है, जो जिस चीज़ का मौसम है वो उसी में रहेगा। ये तो हमको नेचर ने दे दिया, तो हमने इसको अडॉप्ट कर लिया, हमने इसको क्या करा, अडॉप्ट करा, ठीक है। अब हमने क्या करा, इसके अनुसार इन मौसमों में जब पानी अच्छा मिल जाता है तो हमने जिस मौसम में हमें पानी अच्छा मिलता है हमने ऐसी फसल उगानी शुरू कर दी जिसको पानी की अच्छी ज़रूरत होती है, जिसको पानी की ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो हमने इस मौसम में वो फसल उगानी शुरू कर दी। लेकिन बाकी मौसम में अगर हमें बरसात का पानी ज़्यादा नहीं मिल पा रहा तो हमने ऐसी फसल उगानी शुरू कर दी उस मौसम में जहाँ पे ज़्यादा हमको पानी की आवश्यकता ना हो। जैसे मिलेट्स हो गए, मिलेट्स के लिए ज़्यादा पानी की जरूरत ही नहीं पड़ती, आसानी से मोटा अनाज उगा दिया जाता है, बहुत कम से कम पानी में उग जाता है। तो ये क्या है, इसी को बोलते हैं एडॉप्शन और मॉडिफिकेशन, यानी हमने कुछ चीज़ों को अपना लिया है और कुछ चीज़ों में हमने अपनी जरूरत के अनुसार बदलाव कर दिया है। मानव ने क्या करा, उच्च तकनीक और प्राकृतिक संसाधनों का अच्छे तरीके से उपयोग करते हुए वातावरण में परिवर्तन करा है। बिल्कुल, मानव ने क्या करा है, उसके पास अब अच्छी तकनीक आ गई है तो उसने उच्च तकनीक का इस्तेमाल करा और प्राकृतिक संसाधनों का सही तरीके से उपयोग किया और वातावरण में परिवर्तन कर दिया, धीरे धीरे वातावरण में परिवर्तन करना शुरू कर दिया। अब देखिए आगे देखिए, मानव ने लगातार विकास के साथ अपने ऊपर भौतिक पर्यावरण के द्वारा कसे हुए बंधन को ढीला करने में सक्षम हो पाया। अब देखिए, प्रकृति हमारे ऊपर कुछ ना कुछ बंधन करती थी, मानव ने क्या करा, उन बंधनों से टेक्नोलॉजी के विकास के द्वारा उन बंधनों को, उसकी जकड़ जो है वो ढीली करी। एग्जाम्पल से समझो, देखिए एक समय ऐसा था जब मानव को ज़्यादा जानकारी नहीं थी, तो जब बरसात होती थी, जब वर्षा होती थी, ठीक है, जब आकाश में बिजली कड़कती थी, बिजली के कड़कने में मानव जो था वो बहुत ज़्यादा डर जाता था। वो ये सोचता था कि भगवान हमसे नाराज हो गए हैं, ईश्वर हमसे नाराज हो गया है, इसलिए वर्षा और ये बिजलियां कड़क रही है। वो नहीं जानता था इन सब चीज़ों को, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं जानता था। लेकिन धीरे धीरे उसको समझ आने लगी। जब धीरे धीरे उसको ज्ञान हुआ, टेक्नोलॉजी का विकास हुआ, यानी तकनीकी विकास होने लगा, अब उसने क्या करा, अब उसको ज्ञान हो गया है, तो उसने लगातार तकनीकी विकास के साथ अपने ऊपर जो उसके ऊपर भौतिक पर्यावरण के द्वारा कसे हुए बंधन थे, जो यानी जो नेचर के द्वारा जो बारिश आ रही थी जिसकी वजह से उसको बहुत ज़्यादा नुकसान होता था, अब उसने उस चीज़ों को अपने हिसाब से क्या करा, उस उस बंधन को ढीला करने का प्रयास किया। अब वो डरता नहीं है, अब वो समझ गया है कि भाई बिजली क्यों कड़कती है। दूसरा इसमें क्या है, कैसे मतलब उस अपने आप को वो बारिश से बचाने के लिए काम कर रहा है। उसने कई चीज़ों का आविष्कार करा, उसने छाते का इस्तेमाल कर लिया, छतरी से वो बारिश से बच सकता है, ठीक है। उसने घर ऐसे बना लिए कि बारिश कितनी भी आता रहे, आती रहे वो अपने घर में बैठा रहेगा, उसको कोई दिक्कत नहीं होगी।
समझ रहे हो? यानी कि प्रकृति से कुछ चीजें हमें ऐसी मिलती है जिस जो हमारे लिए एक समय पे समस्या रही होगी, लेकिन आज के समय में टेक्नोलॉजी का विकास होने के कारण हम उन सब चीजों को कहीं ना कहीं ठीक करने में सक्षम हो पाए हैं। मनुष्य ने तकनीकी विकास के जरिए श्रम की कठोरता को भी कम कर लिया। बिल्कुल, श्रम का मतलब होता है मेहनत। पहले क्या था भाई, लोगों के पास जब मशीनें नहीं होती थी, मशीन नहीं थी, तब क्या था, बहुत सारी चीजों को करने के लिए बहुत ज्यादा श्रम लगता था, कई सारे लोग मिलके काम करते थे। जैसे मान लो पहाड़ तोड़ना है, कोई पहाड़ को तोड़ना है तो पहले तोड़ने के क्या तरीके होते थे, कुछ खुला जो हथौड़ा टाइप का होगा उसे मार मार के उसको ठोक ठोक कर उसको तोड़ने की कोशिश करेंगे, उस पत्थर को तोड़ने की। लेकिन अब क्या है, अब एक छोटा सा एक बम टाइप का होता है वो लगा दिया जाता है और दो मिनट के अंदर वो टूट जाता है पत्थर, फिर उसको मशीनों से काट दिया जाता है। ठीक है, पहले जो काम हाथ से किया जाता था वो मशीन आ गई, मशीनों से हो जाता है आसानी से। यानी पहले श्रम जो था वो बहुत ज़्यादा लगता था, लेकिन जैसे ही तकनीकी विकास आया, टेक्नोलॉजी आई, वैसे ही अब वो काम जो है वो तुरंत हो जाता है, चुटकियों में हो जाता है, मशीनों के जरिए हो जाता है। ठीक है, तो इसके बहुत सारे एग्जाम्पल हो सकते हैं, आप कोई भी एग्जाम्पल लगा के यहाँ पे देख सकते हो। अब देखो, एक क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आपके पेपर में आता है, ये आपके सपोर्टिंग मटेरियल से उठाया मैंने और ये पेपर में बहुत ज़्यादा आता है। क्या, कहाँ और क्यों, ये इस वर्ग के जो प्रश्न हैं इसका वर्णन करना है आपको और बताना है कि भूगोल हमको इनका आंसर कैसे देता है। या फिर ऑप्शन में क्वेश्चन है कि किस आधार पर कह सकते हैं कि भूगोल जो है एक वैज्ञानिक विषय है, भूगोल एक वैज्ञानिक विषय है, इसका जवाब हम कैसे दे सकते हैं। तो देखिए, भूगोल में तीन तरह के क्वेश्चन का सॉल्यूशन हमको मिल जाता है। पहला क्वेश्चन है क्या, ठीक है, क्या में क्या क्या कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे कि देखिए, मान लीजिए कोई बोलता है कि गुजरात में, ठीक है, गुजरात में भूमि के अंदर क्या संसाधन उपलब्ध हैं, ठीक है, कौन से संसाधन उपलब्ध है, तो कौन से संसाधन भी क्या वाली कैटेगरी में आ जाएंगे। ठीक है, तो हम बता देंगे भाई, ठीक है, डैश संसाधन उपलब्ध है, ये संसाधन उपलब्ध है, ये संसाधन उपलब्ध है, इस तरीके से। यानी जो क्या वाले क्वेश्चन है उसके जवाब जो है हमको भूगोल से मिल जाते हैं। फिर दूसरा है कहाँ वाला क्वेश्चन। कहाँ वाले क्वेश्चन में क्या होता है, जैसे हम ये कह सकते हैं कि दुनिया में चावल सबसे ज्यादा, ठीक है, सबसे ज्यादा चावल जो है वो कहाँ उगाया जाता है, कौन से देश में मिलेगा, कहाँ पे मिलेगा, तो हम बोल देंगे जैसे चीन में सबसे ज्यादा चावल उगाया जाएगा, तो हम इस तरीके से आंसर दे देंगे। ठीक है, या फिर कहाँ पर हमें एल्युमिनियम के संसाधन ज़्यादा मिलेंगे, कहाँ पे हमको तांबा ज़्यादा मिलेगा, तो ऐसे क्वेश्चनों का जवाब भी हमको Geography सीधा सीधा दे देता है। क्या वाले क्वेश्चन के जवाब हमें भूगोल से मिल जाते हैं, कहाँ वाले प्रश्नों के जवाब भी हमें भूगोल से मिल जाते हैं। और एक तीसरा है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्या है, तीसरे में इंपॉर्टेंट है, इसमें क्यों वाले जवाब दिए जाते हैं, और क्यों वाला जो जवाब है इसी से भूगोल को हम एक वैज्ञानिक विषय कहते हैं, क्योंकि क्यों वाले जवाब जो हैं इसमें केवल सीधा सीधा जवाब नहीं बल्कि इसमें तथ्य भी दिए जाते हैं, यानी कि फैक्ट दिए जाते हैं, फैक्ट के साथ जवाब होता है, इसलिए इसको एक वैज्ञानिक विषय कहते हैं। ठीक है, जैसे कि एग्जाम्पल, भारत में उत्तर प्रदेश से एक नदी बहती है, ठीक है, गुजर रही है, वो नदी वहीं से क्यों गुजर रही है, इसका जवाब कैसे दोगे? तो भूगोल बताएगा कि भाई पहले क्या था, सिस्टम क्या रहा होगा, फिर बाद में कैसे रहा होगा, कैसे नदी वहां से निकली होगी, ठीक है, वो पूरा का पूरा क्यों वाला जो जवाब है आपको यहाँ मिल जाएगा। अब आप कहोगे कि भाई हिमालय पर्वत है, हिमालय पर्वत वहीं पे क्यों है और कोई दूसरी जगह पे क्यों नहीं है, तो उसका आंसर भी आपको भूगोल दे देगा और फैक्ट के साथ देगा कि भाई 250 मिलियन साल पहले ऐसा था, फिर ऐसा हुआ, फिर ऐसे हुआ, ठीक है, पूरी चीज़ों को आपका जवाब जो है वो यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, क्या, कहाँ, क्यों, इन सभी के आंसर हमको भूगोल देता है, इसीलिए हम भूगोल को क्या बोलते हैं, एक वैज्ञानिक विषय बोलते हैं। क्लियर है? आगे देखो, भूगोल के प्रमुख दो उपागम, ये पेपर में बहुत ज्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो भूगोल के दो उपागम आपके पेपर में पूछे जाएंगे, तो इसको देख लेते हैं कि वो दो उपागम कौन से हैं, ठीक है। सबसे पहले आपका आता है krambadh bhugol और दूसरा है pradeshik bhugol. अगर इसको इंग्लिश में बोलें तो उसको बोलते हैं सिस्टमेटिक Geography, ठीक है, इसको बोलते हैं रीजनल Geography. अब ये दोनों या तो दोनों पेपर में आ जाएंगे या फिर किसी एक के बारे में भी पेपर में पूछा जा सकता है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं आपको इस वीडियो में जो टॉपिक बता रहा हूँ ना, उससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा, क्वेश्चन उसके अंदर से ही आएगा, ठीक है। तो इन सारे टॉपिक को अच्छे से याद करके समझ के जाना है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं हम krambadh bhugol की। krambadh bhugol जो है ये कॉन्सेप्ट कौन लेकर आया था? तो ये दृष्टिकोण जो है ये लेके आए थे जर्मन एक भूगोलवेत्ता थे जिनका नाम था अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट। नाम याद रख पाओगे, अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट। इन्होंने ये प्रस्तुत करा था krambadh bhugol का कॉन्सेप्ट। दूसरी तरफ है pradeshik bhugol, इस ये उसने उन्हीं के यानी हम्बोल्ट के समय के ही एक और विद्वान थे जिनका नाम था कार्ल रिटर। कार्ल रिटर ने pradeshik bhugol का कॉन्सेप्ट रखा था दुनिया के सामने। क्लियर हो गया, दोनों के नाम पता होना चाहिए। दूसरा क्या है, देखिए इसमें क्या होता है, इसमें एक फैक्ट उठाया जाता है, कोई एक फैक्ट है उसका विश्व स्तर पर पूरी दुनिया के लेवल पर उसका अध्ययन किया जाता है, उसके बाद क्षेत्रीय स्वरूप के वर्गीकरण के प्रकारों की पहचान की जाती है, ठीक है। एग्जाम्पल भी आपके सामने है, जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है या मान लीजिए आप ही हो, आप प्राकृतिक वनस्पति के अध्ययन में इंटरेस्ट रखते हो, यानी आपको जो हमारे प्रकृति में जो वनस्पति होते हैं, जो पेड़ पौधे होते हैं, आप उसकी पढ़ाई करने में इंटरेस्ट रखते हो, आपको पढ़ना है। तो सबसे पहले आप कैसे पढ़ोगे, आप विश्व स्तर पे यानी दुनिया भर में जो पेड़ होते हैं, जो वनस्पति होती है, आप पूरे विश्व के स्तर पर उस वनस्पति का अध्ययन करोगे, ठीक है। सबसे पहले पूरे विश्व के स्तर पर अध्ययन किया जाएगा। उसके बाद मैं आपको पहले यही समझा देता हूं, ठीक है, ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे। उसके बाद क्या करेंगे, जैसे आपने पूरे विश्व के स्तर पे आपको क्या पढ़ना था, आपको वनस्पति के बारे में पढ़ना था, ठीक है। तो वनस्पति का बारे में आप क्या पढ़ोगे, विश्व स्तर पे यानी पूरी दुनिया के स्तर पे किस प्रकार की वनस्पति होती है, आपको ये पढ़ना है। क्लियर है। इसके बाद फिर उसके बाद जब आप पढ़ लोगे, फिर उसके बाद उनका वर्गीकरण करा जाएगा, यानी देखा जाएगा कि किस टाइप्स के वर्ग वनस्पति दुनिया भर में होती है, पेड़ पौधे कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है, तो हम उसके प्रकारात्मक वर्गीकरण करेंगे, यानी कि उसके टाइप्स पढ़ेंगे। पहले तो सबको एक साथ पढ़ लेंगे, दुनिया भर में ऐसे ऐसे वनस्पति होती है, पूरी वनस्पति, उसके बाद उसको टाइप्स में डिवाइड करेंगे। जैसे कि देखिए सबसे पहले आ जाएगा आपका विषुवत रेखीय सदाबहार वन, यानी सदाबहार वनों के बारे में पढ़ेंगे। फिर नरम लकड़ी वाले जो कोणधारी वन होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। फिर मॉनसूनी क्षेत्र में जो वन होते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे, यानी उसके टाइप्स को पढ़ेंगे। उसके बाद टाइप्स को पढ़ने के बाद उसकी पहचान, उसकी विवेचना करेंगे, उसका सीमांकन करेंगे, ठीक है। इस तरीके से होता है। यानी कि जो क्रमबद्ध भूगोल होता है, हमने सबसे पहले नंबर पे क्या पढ़ा था, क्रमबद्ध भूगोल। क्रमबद्ध भूगोल में हम कैसे पढ़ाई करते हैं, क्रमबद्ध भूगोल में हम किसी एक फैक्ट पे, आपको मान लो, जैसे मान लो आपको जानवरों पे पढ़ना है तो आप जानवरों वाला टॉपिक लोगे, पूरी दुनिया में कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं, कितने प्रकार के जानवर पाए जाते हैं, कितनी उनकी प्रजातियां होती है, पूरी दुनिया में पहले इसका अध्ययन करोगे। फिर उनकी प्रजातियां कितने हिस्सों में विभाजित होती है उसका विभाजन पढ़ोगे, ठीक है। फिर उसका क्षेत्रीय स्तर पे क्या है उसको पढ़ोगे। इस तरीके से उसकी पहचान, उसकी विवेचन, ये सब किया जाता है। ये हो गया किसमें हो गया, ये क्रमबद्ध में। दूसरी तरफ आपके पास क्या था, प्रादेशिक। अब प्रादेशिक में ऐसे नहीं होता, प्रादेशिक में क्या होता है, इसमें देखो, इसमें विश्व को विभिन्न पदानुक्रमिक स्तर पर प्रदेशों में विभक्त किया जाता है। सबसे पहले क्या है, मान लो दुनिया है, मान लो पेड़ पौधे पढ़ने हैं तो दुनिया भर को छोटे छोटे हिस्सों में बांट दिया जाएगा, ठीक है, अलग अलग हिस्सों में दुनिया को बांट दिया, इतने सारे हिस्सों में बांट दिया। अब पर्टिकुलर आपको इस किसी प्रदेश में, किसी प्रादेशिक इतने से हिस्से के बारे में पढ़ना है, उस हिस्से में कौन से जानवर मिलते हैं, ठीक है। जैसे मान लो जानवरों के बारे में पढ़ रहे हो तो जानवर, अगर आप वनस्पति के बारे में पढ़ रहे हो तो उस हिस्से में कौन सी वनस्पति होती है उसके बारे में पढ़ोगे, ठीक है। फिर क्या करते हैं हम इसमें पूरी दुनिया को छोटे छोटे हिस्सों में विभक्त कर देते हैं, यानी बांट देते हैं, और फिर एक विशेष प्रदेश यानी किसी एक विशेष प्रदेश की जो भौगोलिक तथ्य होते हैं उसके बारे में अध्ययन करते हैं, ठीक है, बहुत डिटेल में। और इसको प्रादेशिक भूगोल कहा जाता है। और इसमें किसी प्रदेश को क्षेत्रीय इकाई मानकर उसका अध्ययन किया जाता है। क्षेत्रीय इकाई का मतलब क्या है, किसी, ठीक है, किसी आ, मतलब पूरी दुनिया को हमने बांट दिया अलग अलग हिस्सों में, उसमें से कोई एक छोटा सा हिस्सा लिया जिसका हम अध्ययन कर रहे हैं, इसको हम एक यूनिट मान लेंगे, एक इकाई मान लेंगे क्षेत्रीय। फिर इसके बारे में, इसके डिटेल में हम इसका क्या करेंगे, अध्ययन करेंगे। तो ये क्रमबद्ध में और प्रादेशिक में यही अंतर होता है। क्रमबद्ध में क्या था, पूरी दुनिया के बारे में पढ़ रहे थे, फिर धीरे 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 करके उसके टाइप्स पढ़ रहे थे, फिर अपने किसी एक देश पे आ रहे थे। इसमें क्या होता है, पूरी दुनिया में से किसी पर्टिकुलर एक जगह के बारे में ही पढ़ा जाता है, ठीक है। इसको प्रादेशिक यानी रीजनल कहा जाता है। क्लियर है?
आगे चलते हैं, ये पेपर में क्वेश्चन आता है, क्रमबद्ध और प्रादेशिक का रट के जाना आता ही आता है। एक और है टॉपिक जो मैं आपको इसको स्टार्टिंग में ही बता चुका हूं, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था। देखिए भूगोल की शाखाएं अगर हम देखें तो भूगोल को हम दो हिस्सों में बांट के पढ़ेंगे, इतने सारे नहीं पढ़ने हमें, बस ये दो हिस्से पढ़ने, एक भौतिक भूगोल, एक मानव भूगोल। भौतिक भूगोल के अंतर्गत क्या आ जाएगा हमको ये पढ़ना है, बाकी नहीं पढ़ना हमको। इसमें जलवायु विज्ञान, जल विज्ञान, ठीक है, भू आकृति, मृदा, पादप, प्राणी, ये सारे के सारे इसके अंतर्गत आ जाएंगे। दूसरी तरफ मानव भूगोल, अब भौतिक भूगोल में वो था जो प्रकृति ने बनाया था, ये मैंने आपको बताया था उस टाइम पे। मानव भूगोल में कौन सी चीजें थी जिसको मानव ने बनाया था, तो मानव भूगोल के अंतर्गत क्या होगा, ठीक है, मानव की सामाजिक, सांस्कृतिक, मानव की जनसंख्या, उसकी बनाई हुई बस्तियां, आर्थिक कारक, ठीक है, ऐतिहासिक, राजनीतिक, नगरीय, ग्रामीण, ये सारा का सारा मानव के द्वारा बनाया गया है, वो मानव भूगोल में पढ़ेंगे। तो ये टेबल जो है इसमें से इतना ही आपको देखना है, बीच में मत जाना वरना कंफ्यूज होते जाओगे। अब इसमें से क्वेश्चन आएगा आपके पेपर में, भौतिक भूगोल की प्रमुख शाखाएं कौन सी है, ये आपके पेपर में आता ही आता है क्वेश्चन। अब भौतिक भूगोल को चार हिस्सों में बांट देते हैं, ठीक है। भू आकृतिक विज्ञान, अब भू आकृतिक विज्ञान में क्या है, भू आकृति अलग अलग होती है, मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, आगे मैं आपको दिखाता हूं, पहले क्या बता देता हूं। क्वेश्चन पेपर में आएगा, बताइए भौतिक भूगोल जो है उसकी प्रमुख शाखाएं कौन सी है, आपको इस तरीके से लिख देना है, भू आकृतिक विज्ञान, जलवायु विज्ञान, जल विज्ञान, मृदा विज्ञान, ठीक है। अब इसको हम थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे और एक एक टॉपिक पढ़ते हैं कि भू आकृतिक में क्या क्या पढ़ते हैं। भू आकृतिक में क्या होता है, भूमि की आकृति, भूपृष्ठ पे जो भू आकृति होती है उसको पढ़ते हैं। भू आकृति में आपके महाद्वीप हो जाएंगे जो अलग अलग आकार के होते हैं, आपके पर्वत हो जाएंगे, ठीक है, पठार हो जाएंगे, मैदान हो जाएंगे, नदी हो जाएगी, नदी घाटियां हो जाएंगी, इस सब का अध्ययन किसमें करते हैं, भू आकृतिक विज्ञान में। क्लियर है। फिर क्या था, नाम से ही पता लग रहा है, ठीक है, नाम से ही जलवायु, तो जाहिर सी बात है जलवायु, मौसम, तापमान, इसी के बारे में पढ़ेंगे। तो जलवायु विज्ञान में क्या होता है, इसके जो संगठक तत्व होते हैं, इसके संघटक होते हैं वर्षा, ठीक है, तापमान, वायुदाब, पवन, इन सब के बारे में हम पढ़ते हैं जलवायु विज्ञान में। इसके बाद नेक्स्ट है हमारा जल विज्ञान। अब इसमें क्या है, पानी से रिलेटेड हो जाएगा, पानी से रिलेटेड महासागर, नदी, झील, हिमानी, जलवाष्प, इनके बारे में हम इसमें पढ़ते हैं, ठीक है। और ज, हमारे जीवन में जल की क्या भूमिका है, इसके बारे में हम इसमें पढ़ते हैं। तो इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद रखना है। अगला टॉपिक देखो, मृदा भूगोल। इसमें क्या है, मृदा यानी मिट्टी के बारे में पढ़ेंगे, मिट्टी का निर्माण कैसे हुआ, मिट्टी का निर्माण होने में कितना समय लगा, मिट्टी कितने प्रकार की होती है, अब जैसे लाल मिट्टी, काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, ठीक है, ये सारी जो उसकी टाइप्स होती हैं उस टाइप्स को पढ़ते हैं। फिर मृदा के उत्पादकता का स्तर देखते हैं, क्योंकि आप देखो सभी मिट्टी उपजाऊ नहीं होती, कुछ मिट्टी में आपको आ, चावल अच्छा उगता मिलेगा, तो किसी दूसरी मिट्टी में आपको कपास अच्छी उगती मिलेगी। तो हर फसल के लिए एक अलग टाइप की मिट्टी चाहिए होती है, उस सब के उत्पादक स्तर कैसा होता है, उन सबको उपजाऊपन कैसा है, उसका अध्ययन भी किया जाता है, ठीक है। फिर मिट्टियों का वितरण कैसे है, यानी किस राज्य में किस प्रकार की मिट्टी है। आप अगर उत्तर प्रदेश इधर की तरफ जाओगे तो आपको अलग मिट्टी मिलेगी, आप महाराष्ट्र की साइड में जाओगे तो आपको अलग मिट्टी मिलेगी। तो उन सब के बारे में इसमें पढ़ा जाता है मृदा भूगोल में। ये सब क्या है आपका भौतिक भूगोल के अंतर्गत आ रहा है, ठीक है। दूसरा है मानव भूगोल। इसमें से एक क्वेश्चन आपके पेपर में आएगा, भौतिक पूछ लिया तो आपको वो बताना है, मानव भूगोल है तो उसमें आपको ये बताना है। मानव भूगोल में क्या होता है, भूपृष्ठ यानी जो भूमि है उस पर जो मानवीय या जो सांस्कृतिक तत्व होते हैं उसका अध्ययन करते हैं। यानी कि इसमें क्या होता है, मानव के द्वारा बनाई गई चीजों का अध्ययन करते हैं। मानव ने क्या बनाया, मानव ने घर बनाए, गांव बनाए, कस्बे बनाए, नगर बनाए, सड़क बनाई, ठीक है। ये सब मानव के द्वारा बनाया गया है, इसलिए इसको मानवीय तत्व कहते हैं, क्योंकि मानव के द्वारा बनाया गया है और इसका अध्ययन किया जाता है मानव भूगोल के अंतर्गत। अब मानव भूगोल की शाखाएं देखें तो बहुत सारी शाखाएं हैं, तो इतनी सारी शाखाएं मैं आपके सामने लेकर आया हूं, तो क्या हमको ये सारी याद करनी है, सारी लिखनी है? नॉलेज के लिए आप सारी की सारी याद कर सकते हैं, लेकिन पेपर में अगर क्वेश्चन आता है तो आपको तीन नंबर या पाँच नंबर इससे ज़्यादा नहीं आता, तीन या पाँच ही पॉइंट लिखने होते हैं, ठीक है। जैसे देखिए मानव से रिलेटेड होना चाहिए, सांस्कृतिक भूगोल, सामाजिक भूगोल, औद्योगिक भूगोल, जनसंख्या, कृषि, ग्रामीण भूगोल, नगरीय भूगोल, आर्थिक भूगोल, ठीक है, परिवहन भूगोल भी आ जाएगा, राजनीतिक भूगोल भी आ जाएगा, बहुत सारे हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे कुछ ही ले रखे हैं। अब इसमें से थोड़ा सा हम एक दो चार को ही समझ लेते हैं। देखो सबसे पहले नंबर पे क्या है, अगर हम सामाजिक सांस्कृतिक भूगोल की बात करें तो इसमें हमें क्या पढ़ना होता है, समाज के बारे में पढ़ना होता है। समाज में जो समाज का सांस्कृतिक तत्वों को बनाने में क्या योगदान होता है उसको पढ़ते हैं। आर्थिक भूगोल की बात करें तो हमें अर्थव्यवस्था से रिलेटेड चीज़ें जैसे कृषि हो गई, उद्योग हो गया, पर्यटन हो गया, व्यापार हो गया, परिवहन हो गया, ठीक है। इसके अलावा जो इम्पोर्ट एक्सपोर्ट होता है वो सब हमें आर्थिक भूगोल में पढ़ना होता है। इसके बाद है राजनीतिक भूगोल। राजनीतिक भूगोल में क्या है, देखिए राजनीतिक सीमाएं जो हैं उसको देखा जाता है, निकटतम जो पड़ोसी देश या पड़ोसी इकाइयां हैं उसको देखा जाता है, निर्वाचन कैसे हो रहा है, निर्वाचन क्षेत्र, परिसीमन क्षेत्र, चुनाव वाला जो परिदृश्य होता है उसको देखा जाता है। ये सब राजनीतिक भूगोल में पढ़ा जाता है, ठीक है। आगे देखो ऐतिहासिक भूगोल। अब ऐतिहासिक भूगोल में क्या होता है, जो इतिहास की जो चीजें होती हैं, ठीक है, प्रत्येक जो प्रदेश है उसका वर्तमान स्थिति में आने से पहले एक इतिहास होता है, एक ऐतिहासिक अनुभव होता है, उसके बारे में इसमें पढ़ा जाता है, ठीक है। आज के समय में भारत ऐसा है तो आज के समय में ऐसा नहीं है, 250-400 साल पीछे जाओ तो भारत तो आपको थोड़ा अलग दिखेगा। तो उस समय से इस समय तक आने में जो परिवर्तन हुए उसके बारे में इसमें पढ़ा जाता है ऐतिहासिक भूगोल में। जनसंख्या भूगोल, इसमें क्या पढ़ा जाता है, मानव की जनसंख्या पढ़ी जाती है, उसकी जनसंख्या की वृद्धि, ठीक है, उसकी जनसंख्या का वितरण, उसका घनत्व, लिंग अनुपात, प्रवास, ये सारी चीजें पढ़ी जाती है। तो इस तरीके से आप बता सकते हो। अब यहाँ पे एक दो तीन चार पांच, पांच को मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, ठीक है। पेपर में आता है तो आप कोई भी लिख सकते हो, जो मैंने आपको इतने सारे दिखाए हैं ना, पेपर में आए तो इसमें से कोई भी दो तीन चार पांच पॉइंट आप लिख सकते हो, उसको एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है।
तो ये याद करना है, याद करके जाना है। अब एक क्वेश्चन आपके पेपर में ये भी आता है इस टॉपिक में से कि भूगोल जो है, भूगोल भूगोल तो है, आप समझ गए हो क्या है भूगोल, पृथ्वी के बारे में अध्ययन करना होता है, ठीक है। लेकिन भूगोल का जो संबंध है वो दूसरे सब्जेक्ट के साथ भी है, हिस्ट्री से भी जुड़ा हुआ है, पॉलिटिकल साइंस से भी जुड़ा हुआ है, समाजशास्त्र यानी सोशोलॉजी से भी जुड़ा हुआ है, जनांकिकी से भी जुड़ा हुआ है, दर्शन शास्त्र यानी फिलोसफी से भी जुड़ा हुआ है, ठीक है, सोशियोलॉजी से भी जुड़ा है, इकोनॉमिक्स से भी जुड़ा है, पॉलिटिकल साइंस से भी जुड़ा हुआ है। इन सभी के साथ इसका भूगोल का निकट का संबंध है। ये आपसे पेपर में पूछा जा सकता है कैसे संबंध है, क्या ये आप बता सकते हैं कैसे संबंध है। तो देखिए इतिहास का भूगोल के साथ क्या संबंध है। देखिए हम पढ़ते हैं ना कि 250 मिलियन वर्ष पूर्व यानी मिलियन साल पहले दुनिया के, पृथ्वी कैसी थी या दुनिया कैसी थी, ठीक है, या फिर इतने मिलियन साल पहले पृथ्वी पर डायनासोर रहते थे, यानी इतने साल पहले। तो भूगोल जो है उसका कहीं ना कहीं इतिहास से जुड़ा हो गया ना, इतिहास में ही तो होता है, पीछे ही तो जा रहे हैं हम तो इतिहास में, तो इस तरीके से कहीं ना कहीं संबंधित है। इतिहास और भूगोल जो है कहीं ना कहीं एक तरह से संबंधित है। फिर भूगोल में क्या होता है, किसी जगह का अध्ययन किया जाता है तो वो भी एक तरह से इतिहास से जुड़ा हुआ हो जाएगा, क्योंकि इतिहास में भी उसका अध्ययन किया जाता है। इसके बाद देखो राजनीतिक शास्त्र से कैसे भाई भूगोल को जोड़ के देख सकते हैं। राजनीतिक शास्त्र पॉलिटिकल साइंस में हम जनसंख्या का विश्लेषण करते हैं, ठीक है, शासन का विश्लेषण करते हैं। जबकि राजनीतिक भूगोल की अगर हम बात करें, ठीक है, पॉलिटिकल साइंस में तो हम ये पढ़ते हैं, लेकिन राजनीतिक भूगोल की बात करें तो किसी एक क्षेत्रीय इकाई के जो रूप हैं उसमें जो राज्य आ जाते हैं या उसकी जो जनसंख्या आ जाती है, उसकी जनसंख्या का व्यवहार जो है उसका अध्ययन करते हैं। तो पॉलिटिकल साइंस के साथ भूगोल का क्या संबंध है, हिस्ट्री के साथ भूगोल का क्या संबंध है, ऐसे जोड़ के बता सकते हो। इसके अलावा भूगोल की एक उपशाखा आर्थिक भूगोल भी है। आर्थिक भूगोल में वो इकोनॉमिक्स से जुड़ जाता है। इकोनॉमिक्स से कैसे जुड़ता है, देखो पशुपालन, ठीक है, पशुपालन हुआ, पशुपालन से जो चीजें आई उसका व्यापार हुआ, व्यापार से इंपोर्ट एक्सपोर्ट हुआ और उससे पैसा आया, तो कहीं ना कहीं ये इकोनॉमिक्स से जो जुड़ गया है ना, तो ये चीज आपको यहाँ पे बतानी थी, ठीक है। फिर जनसंख्या भूगोल जो है जनांकिकी से भी जुड़ा हुआ है। अब जनांकिकी से कैसे जुड़ा है, क्योंकि जनसंख्या भूगोल के अंतर्गत क्या पढ़ा जाता है, हमें यहाँ पे लिंग पढ़ते हैं, ठीक है। जनसंख्या भूगोल में हम जनसंख्या का घनत्व पढ़ते हैं, जनसंख्या का वितरण पढ़ते हैं, ठीक है, जनसंख्या में साक्षरता कितनी है वो पढ़ते हैं। तो ये सारा का सारा हम जनसंख्या जनांकिकी में पढ़ते हैं, तो जनसंख्या भूगोल से रिलेटेड ये हो जाता है। फिर सामाजिक भूगोल में समाजशास्त्र यानी सोशोलॉजी से भी रिलेटेड हो जाता है। इसी तरीके से सांस्कृतिक भूगोल की बात करें तो इसमें हम मानव के बारे में पढ़ते हैं, तो वो मानव शास्त्र से जुड़ जाता है। तो यानी भूगोल का संबंध केवल भूगोल से नहीं बल्कि दूसरे सब्जेक्ट के साथ भी कहीं ना कहीं भूगोल जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये आपको बताने थे। अब इसमें से दो या तीन के साथ आप उसका रिलेशन बता सकते हो। तो यहाँ पे अपना जो चैप्टर है खत्म हो जाता है। देखिए NCERT में बहुत सारी चीजें दे रखी हैं, उसमें से NCERT में से सत्तर परसेंट जो है, ठीक है, NCERT में से सत NCERT में से सत्तर परसेंट जो है वो आपके एग्जाम में कभी आता ही नहीं है, लेकिन तीस परसेंट में से ही आता है। यानी आपके इस चैप्टर में से अगर मैं सही से तरीके से बताऊं, चार या पांच क्वेश्चन ही बनते हैं। उन चार पांच क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन तो पक्का आएगा, उसके बाहर कुछ नहीं आएगा। तो वो सारे टॉपिक मैंने इस वीडियो में कवर कराए हैं, ठीक है। अगर इस वीडियो को आप ध्यान से देखकर जाओगे पेपर में, इन क्वेश्चन को, इन टॉपिक को तैयार कर लोगे, तो इससे बाहर कभी भी आपके कोई क्वेश्चन नहीं मिलेगा। इसलिए इसको याद करके जाना और मुझे कमेंट करना ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, ताकि मैं आपके लिए आगे के चैप्टर बनाता हूँ। कैसी आपको वीडियो लगी मुझे कमेंट में बताइए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।